जोहार दोस्तों, एक बार फिर से हमारे YouTube channel Johar Jharkhand study में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज की ये खास वीडियो मैं उन लोगों के लिए बना रहा हूँ जो छात्र ये जानना चाहते हैं कि सर यदि एक बार बहाली हो गई तो क्या बाद में फिर रद्द हो सकता है? क्योंकि आप देखते होंगे झारखंड में JPSC का जो कल रिजल्ट आया है, संशोधित रिजल्ट, जिस पे साठ अफसरों का नौकरी चला गया है। अब यहाँ पर कुछ छात्र हैं जो कमेंट करते हैं, जैसे कि पीएस वाले स्टूडेंट, पंचायत सचिव वाले स्टूडेंट इस पर कमेंट करते हैं क्योंकि इनका रिजल्ट नहीं निकला है, इसको लेकर काफ़ी कमेंट करते हैं। और देखिए दोस्तों, अभी टीजीटी वाला जो मामला है सुप्रीम कोर्ट पे है, इसका फैसला 22 मार्च को होने वाला है और हाई कोर्ट पे ऑलरेडी इन्हें गलत साबित कर दिया था और तेरह ज़िले के जो छात्र हैं या तेरह ज़िलों के जितने भी टीचर हैं उनका वैकेंसी को रद्द करने का निर्देश दिया था। तो आज मैं बताऊंगा कि आखिर क्या कुछ होता है और क्या ऐसा हो सकता है। तो उसका जीता जागता उदाहरण दोस्तों, छठी JPSC की संशोधित मेरिट लिस्ट 313 पास 60 अफसरों की गई नौकरी। यानी दोस्तों छठी JPSC में क्या हुआ था कि इस पर केस चल रहा था और हेमंत सोरेन ने इसकी बहाली कर दी थी। संशोधित मेरिट लिस्ट अब फिर से जारी हो गया है, केस पे नया मेरिट लिस्ट जारी करने को कहा गया। बहुत सारा उलझन था इस पर। तो इस पर जो 60 अफसर ऑलरेडी काम कर रहे थे, यानी 60 लोग जो चयनित हुए थे, ये अयोग्य घोषित हुए और इन्हें बाहर का रास्ता कर दिया गया है, इन्हें बाहर निकाल दिया गया है। अब ये लोगों का नौकरी चला जाएगा, जो कहना सो क्लियर। इसीलिए इस वीडियो को मैं बना रहा हूँ। एक्चुअली हुआ था क्या दोस्तों, आप एक बार इसको देख लो ताकि आपको पता चलेगा। झारखंड हाईकोर्ट के आदेश के बाद छठी jpsc सिविल सेवा परीक्षा की संशोधित मेरिट लिस्ट शुक्रवार को जारी हुई। jpsc में तीन सौ छब्बीस उम्मीदवारों का चयन हुआ था। नए रिजल्ट में पूर्व के चयनित करीब साठ अधिकारियों को बाहर का रास्ता दिखाया गया है। jpsc सूत्रों ने पूर्व चयनित करीब साठ अधिकारी के नाम संशोधित मेरिट लिस्ट में नहीं होने की बात पर हामी भरी। कहा कि ऐसे अधिकारियों के रोल नंबर मेरिट लिस्ट में नहीं है। आयोग की वेबसाइट पर सफल अभ्यर्थियों के रोल नंबर हैं, उनके नाम नहीं है। ऐसे में संभव है कि कुछ और अधिकारियों को भी बाहर किया गया हो। नए रिजल्ट में कुछ अधिकारियों की सेवा भी फेरबदल हुआ है। यानी दोस्तों नया जो थे, जो काम ऑलरेडी कर रहे थे अफसर, उनको बाहर का रास्ता दिखाया गया है। तो इससे क्या इससे क्या साबित होता है फ्रेंड्स कि यदि आप कहीं बहाल हुए हो, कहीं सरकारी जॉब में हो, और अगर किसी कारणवश आपका जो कोई केस किया है और वो केस हार जाती है सरकार, या आपका जो चयन हुआ है किसी गलत तरीके से हुआ है, तो आपको बाहर का रास्ता दिखा दिया जाएगा। यही सेम मामला पीएस में भी है दोस्तों। ये पंचायत सचिव वाला जो बहाली है, इस पर तेरह ग्यारह वाला फॉर्मूला लागू है और हाईकोर्ट ने ऑलरेडी इसे रद्द करने का निर्णय दिया था कि इसे रद्द कर दीजिए। झारखंड सरकार ने भी कहा है रद्द कर देंगे और अप्रैल में इसका नोटिस भी आने वाला है। तो आज मैं उन लोगों को कहना चाहता हूँ, पीएस के मेरे जो भाई हैं जो मेरे वीडियो देख रहे हैं, और मेरी जो बहनाएँ हैं, जो मेरी माताओं के लायक हैं, जो मेरे वीडियोज़ को देख रहे हैं, मैं उनसे यही कहना चाहता हूं कि देखिए, यदि आपका बहाली गलत तरीके से होता है तो आप किसी तरह से सेफ नहीं हो, आपको कभी भी निकाल दिया जा सकता है। और यही टीजीटी वाले लोगों का भी होने वाला है। अगर 22 मार्च को फैसला होता है तो आप देख लीजिएगा, ठीक है। इसलिए झारखंड सरकार पीएस वालों को बहाली नहीं दे रही है जब तक कि सुप्रीम कोर्ट पे फैसला नहीं होगा। यहाँ पर झारखंड सरकार पंचायत सचिव वाला को बहाली नहीं देगी। और पंचायत सचिव का नया भी नोटिस जारी करने का निर्देश दिया है कि अप्रैल महीना में पंचायत सचिव का जो बहाली है उसका नया नोटिस जारी होगा और फिर से इस पर आप भर सकते हो फॉर्म और फिर से एग्ज़ाम आपको निकालना होगा। बस अंतर यही हो जाएगा कि इस बार एक ही एग्ज़ाम होगा, अगला बार दो बार एग्ज़ाम हुआ था। हाँ, हो सकता है कि अगर कंप्यूटर टंकन वंकन हो तो उसके लिए अलग डेट दिया जा सकता है, ठीक है। तो यही बात है दोस्तों। और यहाँ पर क्या लिखा है, नई मेरिट लिस्ट में चुने गए पूर्व के सफल अभ्यर्थी अपनी सेवा में बने रहेंगे। 143 प्रशासनिक सेवा में चयनित, यानी जो लोग मेरिट लिस्ट के पहले मेरिट लिस्ट में भी थे और अभी भी हैं तो वो काम में रहेंगे। लेकिन जिनका नाम, जो 60 ऐसे अभ्यर्थी हैं जो इस बार मेरिट लिस्ट में नाम नहीं है, वो अब बाहर का रास्ता दिखा दिया गया है उन्हें। अब वो, वो अब नहीं जाएंगे, सिंपल सा बात है, वो काम पे नहीं जाएंगे, उनको सेवा से मुक्त कर दिया है। यहाँ पर आप देख सकते हो कि आ, ये गलती स्टूडेंट्स का नहीं है, ये गलती तो jpsc का है। और jpsc में जो कार्य करते हैं उन लोगों को इसका सज़ा देना चाहिए, लेकिन इसका सज़ा भुगतेगा स्टूडेंट। और इस पर सरकार को देखना चाहिए कि गलती किया आप यहाँ पर जो jpsc के लोग, और इसका सज़ा भुगतेंगे स्टूडेंट्स। काफ़ी ऐसे छात्र होंगे जो दारोगा छोड़ के गए होंगे jpsc में, कोई टीचर छोड़ के गया होगा, कोई क्या छोड़ के गया होगा, क्योंकि बड़ा पोस्ट है। तो ऐसे में अब उन लोगों का लाइफ के साथ खिलवाड़ हो रहा है। अब देखिए आगे क्या होता है, लेकिन फ़िलहाल तो उनकी नौकरी गई तेल लेने, अब क्या होता है देखा जाए। तो यदि आपकी बहाली गलत तरीके से होती है तो आप किसी भी प्रकार SAFE यानी सेफ नहीं हो। इतना ही कहकर मैं अपने वक्तव्य को समाप्त करता हूँ। इस विषय पे आप क्या कहना चाहते हैं ज़रूर कमेंट कीजिएगा। फ्रेंड्स, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। मुझे टाटा के दो, मुझे टाटा के दो।